हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Not for Profit Organisation के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो छह छह नंबर के आते हैं बोर्ड के एग्जामिनेशन में, उनको। तो मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन लिया हुआ है और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके सारे पॉइंट्स अच्छे पॉइंट्स हैं। तो इन सारे पॉइंट्स को सॉल्व करके इस क्वेश्चन को हम पूरा सॉल्व करेंगे। और हमने यहाँ फॉर्मेट बना रखा है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का। तो ऐसे आप भी, जब भी मैंने आपको बताया क्वेश्चन का पैटर्न कि जब भी आपको NPO का बिग क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का फुल फ्लेज बनाना होता है तो पूरा फॉर्मेट आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का, ओपनिंग बैलेंस शीट का और क्लोजिंग बैलेंस शीट का बना लेंगे और क्वेश्चन को पढ़ते जाएंगे। जैसे जैसे क्वेश्चन कहेगा वैसे वैसे हम लोग उसको सॉल्व करते चले जाएंगे। क्लियर है यहाँ तक? चलो अब पल पहले मैं आपको क्वेश्चन रीड करा देता हूँ, उसके बाद हम लोग सॉल्व करना चालू करेंगे। जो भी वीक स्टूडेंट्स हैं वो क्वेश्चन को रीड जरूर करो, एक बार आपको क्वेश्चन की रीडिंग लगानी है, उसके बाद आपने सॉल्यूशन करना है। तो given the receipt and payment account of Mayur club, ये मयूर क्लब है और जो डेट दिया हुआ है इसमें थर्टी फर्स्ट मार्च 2020, यानी कि आपका जो 1 अप्रैल 2019 कह लो या इकतीस मार्च, थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 कह लो, ये आपका ओपनिंग डेट है। और थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 जो है ये आपका डेट हो गया क्लोजिंग डेट। ये आपको मिल गया ओपनिंग और क्लोजिंग। आपको रिसीट दे रखा है, ओपनिंग बैलेंस दे रखा है, सब्सक्रिप्शन, डोनेशन, ये सारी चीज दे रखी है। थोड़ा सा इसको एनालाइज करते हैं। ओपनिंग बैलेंस कहाँ जाता है बताओ जरा। ओपनिंग बैलेंस जाता है बैलेंस शीट में, ओपनिंग बैलेंस शीट में एसेट साइड। सब्सक्रिप्शन आपको पूरा लिखना है 2,15,000 और नीचे जो ट्रीटमेंट दिया होगा उस हिसाब से करना है। इनकम एंड एक्सपेंडिचर में credit side, donation income and expenditure में credit, proceed from drama ticket income and expenditure में credit, sale of waste paper income and expenditure में क्रेडिट। ऐसा इसलिए क्योंकि सब रेवेन्यू नेचर की इनकम है, ठीक है। सैलरी इनकम एंड एक्सपेंडिचर में debit, expense debit, drama expense debit, newspaper debit, municipal tax भी डेबिट होगा। म्युनिसिपल टैक्सेस जो होता है एक्सपेंस होता है, ये घर का टैक्स होता है, ठीक है, हाउस रेंट का टैक्स, हाउस का टैक्स होता है। उसके बाद है चैरिटी, ये भी डेबिट होगा। इन्वेस्टमेंट असेट है, इन्वेस्टमेंट क्या है, असेट है, तो ये जाएगा आपका बैलेंस शीट में asset side. Electricity charges debit होगा और ये क्लोजिंग बैलेंस जाएगा एसेट साइड, यानी कि जो ओपनिंग बैलेंस है वो भी एसेट होता है ओपनिंग बैलेंस शीट में, closing balance closing balance sheet में असेट आएगा, यानी कि ये कैश बैलेंस होता है। मैं आपको हर क्वेश्चन में बताता हूँ ये, ठीक है। क्वेश्चन को अगर एनालाइज कर लोगे, स्टडी कर लोगे ना, पढ़ लोगे, तो यकीन मानो आप सिर्फ एक ही क्वेश्चन को मैं करा रहा हूं आपको, इसके थ्रू आप कोई भी क्वेश्चन अगर छह नंबर का है तो कम से कम चार नंबर उसमें गेन कर सकते हो, मिनिमम फोर मार्क्स। आंसर आए चाहे ना आए, बैलेंस शीट टैली चाहे ना हो, या आप कम से कम आप ला सकते हो छह नंबर में से चार नंबर। बस आपको एक बात, मैं यहाँ पंच लाइन बोल रहा हूं, सब लोग सुनना, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को जरूर पढ़ लेना एग्जामिनेशन में। क्यों? आपको क्या पता क्वेश्चन सिर्फ इनकम एंड एक्सपेंडिचर के लिए ही बोले, क्योंकि ये बुक का क्वेश्चन है तो बुक में तो क्वेश्चन आपको सारी चीज बोलेगा बनाने के लिए, लेकिन एग्जामिनेशन में क्या पता सिर्फ आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट ही बोले, बैलेंस शीट बोले ही ना, तो इसीलिए आप पढ़ लेना। बट यहां पे मैं आपको सारी चीज बना के दिखाऊंगा, ओपनिंग बैलेंस शीट भी, क्लोजिंग बैलेंस शीट भी। कभी भी <clears throat> क्वेश्चन को शुरू करना होता है तो हमेशा आप एडिशनल पॉइंट्स का ध्यान रखोगे। सबसे पहले एडिशनल पॉइंट, उसके बाद आपका रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट और देन फिनिश। ओके, चलो कितने मेंबर हैं बताओ जरा। 500 मेंबर है, हर कोई सब्सक्रिप्शन कितना दे रहा है? 500 रुपए। सीधी सी बात है, समझो जरा, अगर 500 मेंबर है, हर कोई 500 रुपए सब्सक्रिप्शन दे रहा है, तो हर साल आपको जो सब्सक्रिप्शन मिलनी चाहिए वो मिलना चाहिए 2.5 लाख रुपए। कितना मिलना चाहिए? 2,50,000 आपको हर साल मिलना चाहिए। अगला लाइन देखना, 5000 आर स्टिल, स्टिल <clears throat> का मतलब अभी भी, एरियर है, एरियर मतलब आउटस्टैंडिंग, तो 5000 अभी भी आउटस्टैंडिंग है 31 मार्च 2019, यानी कि पिछले साल का। ये जो साल है इसका एंड तो 31 मार्च 20 को होता है, 31 मार्च 20 को होता है, तो 31 मार्च 2019 जो है प्रीवियस ईयर का है, ठीक है। तो यानी कि 5000 आपका प्रीवियस ईयर का आउटस्टैंडिंग अभी भी है, अभी भी 5000 आपका आउटस्टैंडिंग है पिछले साल का। पिछले साल का ये टोटल आउटस्टैंडिंग नहीं है, पिछले साल का आज तक भी आउटस्टैंडिंग कितना है? 5000 है। ओके, <clears throat> अब यहां पे समझने वाली बात यह है, अगर सर हर साल 2.5 लाख रुपए हमको मिलता है तो बहुत ही सिंपल है, तो सिंपल हो गया, आपने 500 मेंबर हैं और ढाई सौ पांच सौ रुपए ईच है, तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में लिख देते हैं बाय सब्सक्रिप्शन, सीधा लिख दो सर 500 इंटू ये, तो आपके पास आ जाएगा यहाँ पे 2,50,000 रुपीज, लिख दो सीधे 2,50,000, खत्म। ये आ गया आपका 2,50,000 इनकम। लेकिन आपको इस तरीके से करना नहीं, आपको पूरा फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट में कैसे करेंगे? सब्सक्रिप्शन रिसीव, दो चीजें प्लस करोगे, दो चीजें माइनस करोगे, प्लस क्या करोगे आप? आउटस्टैंडिंग एंड, माइनस क्या करोगे? आउटस्टैंडिंग बिगनिंग, प्लस क्या करोगे आप? एडवांस बिगनिंग, और माइनस क्या करोगे आप? एडवांस एंड। अगर इन सबको सॉल्व करके फिर करोगे, आपका अगर 2.5 लाख रुपए आता है, इट मीन्स आपका ये ठीक है। समझ रहे हो बात को? तो 2.5 लाख रुपए तो आना ही है, लेकिन उसको करें कैसे? देखो सबसे पहले सुनना जरा, अच्छे से समझना। कितना रिसीव हुआ है? 2,15,000, जिसमें पिछले साल का रिसीव हुआ है 4,000, इस साल का 2,05,000 और नेक्स्ट ईयर का। आपको बार बार समझाया है, ये जो भी नेक्स्ट ईयर का होता है अमाउंट, ये एडवांस एट द एंड होता है। तो हमको एक फिगर मिल गया एडवांस एट द एंड 6,000, तो यहाँ लिख देंगे एडवांस एट द एंड हमको मिल गया 6,000, वो माइनस होता है। समझ गए बात को? अब और देखो, अब यहां पे लिखा हुआ है कि 500 मेंबर हैं, हर कोई 500 रुपए देगा तो ये 2.5 लाख रुपए आपको हर साल मिलना चाहिए। कितना मिलना चाहिए? 2.5 लाख। लेकिन इस साल आपको मिला है दो लाख पैंतालीस, सॉरी दो लाख पांच हजार। हर साल आपको मिलना चाहिए 2.5 लाख, इस साल कितना मिला है? 2,05,000। यानी कि सिर्फ इसी, इसी साल का जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट है वो कितने का है? 45,000। हर साल आपको 2.5 लाख मिलना चाहिए, इस साल आपको मिला है 2,05,000। तो यानी कि इस साल आपको पैंतालीस हजार कम मिले आउटस्टैंडिंग फॉर दिस ईयर, और आउटस्टैंडिंग फॉर प्रीवियस ईयर, पिछले साल का आउटस्टैंडिंग स्टिल आउटस्टैंडिंग कितना दिया हुआ है आपको, पांच हजार। तो यानी कि आपका आउटस्टैंडिंग एट द एंड जो है वो फिफ्टी थाउजेंड का है। कैसे? फोर्टी फाइव थाउजेंड आपका इस साल का आउटस्टैंडिंग है और पांच हजार आपका पिछले साल का आउटस्टैंडिंग है, तो यहां मिल गया आउटस्टैंडिंग एट द एंड कितना मिल गया आपको, फिफ्टी थाउजेंड। अब आपको चाहिए आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग और advance beginning. Advance beginning question में कहीं भी दिया हुआ नहीं है, तो हम देखते हैं आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग कितना है। देखो यहाँ पे आपको पिछले साल का मिला कितना है, समझना बात को अच्छे से, पिछले साल का आपको मिला कितना है चार हजार, और पिछले साल का अभी भी आउटस्टैंडिंग कितना है पांच हजार। ये यहां नीचे लिखा हुआ ना अभी भी आउटस्टैंडिंग, देखो पांच हजार है, तो पिछले साल का टोटल आउटस्टैंडिंग कितना रहा होगा नौ हजार। सिंपल भाई, टोटल नौ हजार है जिसमें से चार हजार मिल गया आपको, देखो ये रहा, और पांच हजार आपको नहीं मिला, तो टोटल आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग नौ हजार है और इसमें दो लाख पंद्रह हजार आपको टोटल अमाउंट जो है वो मिला हुआ है इस साल का। तो दो लाख पंद्रह हजार तो सब्सक्रिप्शन रिसीव है, उसको तो यहाँ लिख दोगे, और आउटस्टैंडिंग जो बिगनिंग है, आउटस्टैंडिंग बिगनिंग है वो नौ हजार का है। समझ रहे हो बात को, नौ हजार का। कैसे? चार हजार आपको मिल गया है और पांच हजार आपको नहीं मिला है, तो टोटल अमाउंट आएगा नौ हजार। अगर आप इसको सॉल्व करके देखोगे, देखो ढाई लाख ही आ रहा होगा, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। आप चेक कर लेना इसको सॉल्व करके, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड आ रहा है। क्लियर है? यानी कि आपका क्वेश्चन है सही है बिल्कुल बिल्कुल। मैं धीरे धीरे आपको समझा करूंगा, एक क्वेश्चन करेंगे लेकिन इस तरीके से करेंगे कि इस क्वेश्चन के बेसिस पे जो बाकी क्वेश्चंस हैं, ये तो खैर मैंने बहुत बड़ा क्वेश्चन लिया, एग्जामिनेशन में तो काफी छोटा ही क्वेश्चन आता है। क्लियर है? यहां तक सब्सक्रिप्शन वाला पॉइंट हो गया, तो हम ये वाला क्वेश्चन बना रहे, देखो ये रहा, तो एक पॉइंट हमने फिनिश कर लिया, सब्सक्रिप्शन हटा दो इसको। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पे, म्युनिसिपल टैक्सेस। मैंने कहा था क्लास घर का टैक्सेस होता है म्युनिसिपल टैक्सेस, ये लोकल गवर्नमेंट को जाता है म्युनिसिपल टैक्सेस। वो कितने का है क्लास? चार हजार का है हर साल का। यानी कि हमारा जो म्युनिसिपल टैक्सेस है वो एवरी ईयर का फोर थाउजेंड है। क्लियर हो गया यहां तक? हम हर साल का पे करते हैं, लेकिन हमने कब तक पे कर दिया? तीस जून तक। आपका जो ईयर एंड होता है वो होता है थर्टी फर्स्ट मार्च तक। तो आपने मतलब अप्रैल, मई और जून, तीन महीने का आपने क्या किया, म्युनिसिपल टैक्सेस प्रीपेड कर दिया। और ऐसा आप हर साल करते हो क्योंकि आप हर साल पे करते हो, ठीक है। Prepaid municipal taxes beginning year एक हजार का है और पांच हजार आर आउट थाउजेंड सैलरीज। तो ये आपको आउटस्टैंडिंग सैलरी भी दे रखा है क्लास, आपको कितना दे रखा है five thousand, five thousand are outstanding of salary. तो सैलरी आउटस्टैंडिंग आपको दिया हुआ है पांच हजार का। अब समझना बात को, म्युनिसिपल टैक्सेस आपका चार हजार का है और बिगनिंग का कितना है क्लास, प्रीपेड, प्रीपेड बिगनिंग का एक हजार है, तो एंड का कितना होगा वो देख लेते हैं। आप मुझे बताओ जरा, चार हजार अगर आपका पूरे साल का है तो तीन महीने का आपने फालतू दे दिया ना प्रीपेड, अप्रैल में और जून का, तीस जून तक पे कर दिया आपने, तो यानी कि आपका एंड का जो थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर वन, ठीक है। तो आपका हजार रुपए जो है वो एंड का भी क्या है आपका प्रीपेड है। तो प्रीपेड बिगनिंग भी मिल गया, प्रीपेड एट द एंड भी मिल गया। और आउटस्टैंडिंग सैलरी के लिए डेट अगर नहीं दिया गया है तो आउटस्टैंडिंग सैलरी हम किसका मानेंगे, एंड का ही मानेंगे। तो हम इसको भी साथ साथ कर ही लेते हैं, ठीक है। फिर हम इसको बैलेंस शीट में भेजेंगे, ध्यान रखना तुरंत तुरंत अगर नहीं भेजा आपने तो बाद में आप भूल जाओगे, इस बात को ध्यान रखना। सबसे पहले टू सैलरीज, आप देखा था सैलरी कितना दिया हुआ था, सिक्सटी थाउजेंड का, मैं दिखा देता हूं आपको। ये रहा सैलरी <clears throat> सिक्सटी थाउजेंड का, इसमें प्लस कर दोगे आप क्या, आउटस्टैंडिंग सैलरी, और आउटस्टैंडिंग सैलरी आपको दिया हुआ था कितने का, पांच हजार का, तो ये हो गया आपका सिक्सटी फाइव थाउजेंड। कुछ नहीं लिखा होता है तो आउटस्टैंडिंग एट एंड मानते हैं, क्लियर है यहां तक। फिर to municipal taxes, to municipal taxes, municipal taxes आपने कितना पे किया जरा ये देख लो, ये रहा म्युनिसिपल टैक्सेस चार हजार पे किया है, ठीक है। आपने म्युनिसिपल टैक्सेस जो पे किया है वो फोर थाउजेंड पे किया है, फोर थाउजेंड प्लस करोगे इसमें प्रीपेड बिगनिंग जो आपको दिया हुआ है एक हजार रुपए, ओके, और माइनस क्या करोगे आप, प्रीपेड एंड, माइनस करोगे प्रीपेड एट द एंड, वो भी एक हजार है, तो आपका टोटल अमाउंट जो आएगा वो चार हजार ही आएगा। क्लियर है यहाँ तक? तो आउटस्टैंडिंग भी हो गया, प्रीपेड भी। अब आप लोग एक काम कर लो, सब लोग ये काम जरूर साथ साथ ही हर पॉइंट के बाद ही कर लिया करो कि जितनी भी चीजें यहाँ पे बैलेंस शीट तक जा सकती है हम भेज देते हैं। सबसे पहले आउटस्टैंडिंग की बात करते हैं। तो आउटस्टैंडिंग जो होता है हमारे लिए असेट होता है, ठीक है। तो ओपनिंग बैलेंस शीट में लिख दो यहाँ पे आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, ठीक है। ओपनिंग बैलेंस शीट में कितना था बताओ, नौ हजार रुपए, आप देख के लिख सकते हो। यहाँ पे प्रीपेड म्युनिसिपल टैक्सेस भी आपका असेट होता है, ठीक है। और एडवांस सब्सक्रिप्शन जो है ओपनिंग का, एडवांस सब्सक्रिप्शन तो खैर इस क्वेश्चन में है ही नहीं ओपनिंग का, तो उसको रहने ही दो। प्रीपेड म्युनिसिपल टैक्सेस भी आपका असेट है, प्रीपेड म्युनिसिपल टैक्सेस हजार रुपए का आपका क्या है, असेट है। और अगर हम क्लोजिंग की बात करें तो वहां भी आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है। क्लोजिंग बैलेंस शीट के अंदर देखो हम लिख रहे हैं क्लोजिंग बैलेंस शीट में, तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन जो ऊपर आपने लिखा था ना सब्सक्रिप्शन वगैरह, वही पूरा आपको लिखना है आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन। तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन एंड का पचास हजार है और एडवांस छह हजार है, ठीक है, एडवांस है छह हजार रुपए। तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन आपका एंड का दिया हुआ है पचास हजार रुपए और एडवांस सब्सक्रिप्शन जो है वो छह हजार का है, तो यहां लिख देंगे एडवांस सब्सक्रिप्शन, एडवांस सब्सक्रिप्शन छह हजार का है, ठीक है। और प्रीपेड म्युनिसिपल टैक्सेस भी एक हजार का है, क्लोज शुरू में भी था और एंड में भी था, तो प्रीपेड म्युनिसिपल टैक्सेस, तो ये भी अमाउंट आपका आ जाएगा कितना, प्रीपेड म्युनिसिपल टैक्सेस एक हजार का, ठीक है।
और आउटस्टैंडिंग सैलरी, ये भी तो लाइबिलिटी है आपकी, आउटस्टैंडिंग सैलरीज, वो कितना अमाउंट था बताओ जरा, पांच हजार। यानी कि ये जितने भी आपने ऊपर चीजें बनाई हैं, ये चार चीजें और यहाँ पे जो भी आउटस्टैंडिंग है, प्रीपेड है, उन सबको आपने साथ साथ बैलेंस शीट में भेजना है। और पता होना चाहिए आपको आउटस्टैंडिंग सैलरी यानी कि लाइबिलिटी और आउटस्टैंडिंग इनकम, ये आउटस्टैंडिंग इनकम है सब्सक्रिप्शन, तो ये असेट में जाएगा। एडवांस यहाँ लाइबिलिटी होगा और एडवांस एक्सपेंस हमारे लिए असेट होगा। तो ये बेसिक चीज आपको जरूर पता होनी चाहिए कौन सी चीज कहाँ पे आती है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। यहाँ पे हमने पॉइंट पढ़ लिया दो। तीसरा point, building stands in the book five lakh, यानी कि आपकी बैलेंस शीट में बिल्डिंग कितने का है, पांच लाख का है। तो पांच लाख का बिल्डिंग आपकी बैलेंस शीट में दिया हुआ है, ये बता रहा है क्वेश्चन। तो यहाँ पे देखो कोई बिल्डिंग आपने खरीदा बेचा तो कुछ है नहीं, तो बिल्डिंग आपको पांच लाख का दिया हुआ है। और क्या लिखा है, six percent interest accrued on investment for five month, यानी कि पांच महीने का आपका जो इन्वेस्टमेंट का इंटरेस्ट है वो अभी आपको मिला नहीं है, वो अक्रूड है पांच महीने का। और कितना परसेंट है, सिक्स परसेंट। आप चेक करो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कितने का है, दो लाख का, टू लाख का। तो टू लाख का कितना परसेंट बोल रहा है, छह, पांच महीने का, और कितना परसेंट है, छह परसेंट, वो आपका आउटस्टैंडिंग है। सिक्स परसेंट मतलब सिक्स बाई हंड्रेड। तो अगर आप दो लाख का छह परसेंट निकालोगे सीधा आएगा बारह हजार, और फाइव बाई ट्वेल्व कर दोगे तो यानी कि पांच हजार रुपए आपका इन्वेस्टमेंट का इंटरेस्ट अभी मिला नहीं है, वो अक्रूड है। तो आप चेक करना है कहीं इंटरेस्ट दे रखा होगा रिसीट में, रिसीट में कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिला तो सीधा सीधा ये जो इंटरेस्ट है यहाँ पे आ जाएगा बाय, बाय अक्रूड इंटरेस्ट, ठीक है, by accrued interest on investment, on investment. और कितना निकाला आपने, पांच हजार रुपए, और यही पांच हजार रुपए क्लोजिंग बैलेंस शीट में भी चला जाएगा, asset side accrued interest on investment, accrued interest on investment, और ये अमाउंट कितना आएगा आपका, पांच हजार रुपए। क्लियर है। रही बात बिल्डिंग की, तो बिल्डिंग यहाँ पे दिया हुआ है आपको पांच लाख रुपए का। तो बिल्डिंग का अमाउंट आप सबको पता है कि आपको कहां लिखना है, बैलेंस शीट के अंदर लिखना है बिल्डिंग का अमाउंट। तो बिल्डिंग का अमाउंट हम लोग लिख लेते हैं बैलेंस शीट के अंदर। तो ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों बैलेंस शीट में आएगा बिल्डिंग, और अमाउंट तो पता ही नहीं है इसमें कि डेप्रिसिएशन वगैरह कितना लग रहा है, तो बिल्डिंग को ओपनिंग बैलेंस शीट में भी दिखा देंगे, और बिल्डिंग है तो बिल्डिंग क्लोजिंग बैलेंस शीट में भी आ जाएगा यहाँ पे बिल्डिंग, ठीक है। कितने की बिल्डिंग है बताओ जरा, पांच लाख की बिल्डिंग आ गई। क्लियर है यहाँ तक? तो इस तरीके से हमने अपनी सारी चीजों को यहाँ पे दिखा दिया। ओके डन। एडिशनल पॉइंट हमारा सारा कंप्लीट है, देखो सारे एडिशनल पॉइंट कंप्लीट। अब कुछ नहीं करना। एडिशनल पॉइंट कंप्लीट होने के बाद रिसीट में जितनी भी रिसीट दे रखी है वो सब आएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्रेडिट, और पेमेंट जो होगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में आएगा डेबिट, लेकिन इसमें से जो रेवेन्यू नेचर के हैं वही आएंगे सिर्फ। तो ओपनिंग बैलेंस एक लाख दो हजार पांच सौ, तो लिख दो यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस जो है ओपनिंग कैश होता है, तो यहाँ लिख दो कैश एक lakh one lakh two thousand five hundred, ठीक है, ओपनिंग कैश हो गया। और इसी तरीके से अगर आप सबसे लास्ट में चेक करोगे तो क्लोजिंग कैश आपको नाइन्टी थाउजेंड का मिलेगा, तो यहाँ लिख दो क्लोजिंग कैश, कैश कितना है कैश बताओ जरा यहाँ पे नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है।
अब देखो इसके बाद ओपनिंग कैश क्लोजिंग कैश हो गए, यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लिख चुके हैं। अब ये तीनों चीजें यानी कि 54,000 का डोनेशन, ड्रामा टिकट्स और सेल ऑफ वेस्ट पेपर, तीनों चीजें जो है आप यहाँ पे लिख दोगे बाई साइड, यानी तीनों चीज आपकी इनकम है। क्या क्या इनकम है? सबसे पहला आपको जो मिला है डोनेशन, और अमाउंट था 54,000 का डोनेशन था। डोनेशन के बाद है ड्रामा टिकट्स, प्रोसीड मतलब पैसे मिले, proceed from drama ticket, drama tickets, drama की कोई टिकट्स बेची है, कोई एक्टिविटी की है, 95,000। और जो पैसा मिला है मिला सेल ऑफ वेस्ट पेपर, कुछ वेस्ट पेपर बेच दिया इन्होंने और उससे इनको पैसे मिल गए कितना, 4500। आ रहा है समझ क्लास? इस तरीके से। अब आते हैं डेबिट। देखो पेमेंट साइड हमने पूरा निपटा दिया है, सारी पेमेंट देखो यहाँ पे हो चुकी है। अब ये सारी खर्चे हैं, सैलरी, एक्सपेंस, हम सब कुछ खर्चा देखो यहाँ पे लिखेंगे एक करके। तो सबसे पहले सैलरी की बात करें तो सैलरी देखो ऊपर हम लोग लिख चुके हैं, सैलरी ऑलमोस्ट हमारा डन है, सैलरी हम लोग लिख चुके हैं। एक सेकंड इसको इधर ले आते हैं। सैलरी हमारा हो चुका है। सैलरी के अलावा जो खर्चे हैं वो हम लोग अभी लिखने जा रहे हैं यहाँ पे। सैलरी हो चुका है, सैलरी के बाद अब बताओ, एक सेकंड इसको ट्रांसफर कर देते हैं। सैलरी के बाद हम जितने भी खर्चे हैं वो हम लिखेंगे। हम्म, सैलरी हो गया। एक्सपेंस, इन्हें पता नहीं किस चीज का एक्सपेंस है तो हम लिख देंगे यहाँ पे एक्सपेंस, ठीक है, टू एक्सपेंस, टू एक्सपेंस। बताओ जरा कितना एक्सपेंस है यहाँ पे, 7500 का। ड्रामा एक्सपेंस लिखेंगे कितना, ड्रामा एक्सपेंस हमारा 45,000 का है। न्यूज़पेपर हमारा 15,000 का है। म्युनिसिपल टैक्सेस हो चुका है। चैरिटी 35,000 का है। इन्वेस्टमेंट तो बैलेंस शीट में जाएगा एसेट साइड 2 लाख का, वो भी क्लोजिंग बैलेंस शीट में। कुछ नहीं लिखा होता तो हम क्लोजिंग बैलेंस शीट भेज देते हैं। तो ये रहा क्लोजिंग बैलेंस शीट, ओ सॉरी ये ओपनिंग है, ये रहा क्लोजिंग बैलेंस शीट, यहाँ लिख दो इन्वेस्टमेंट्स, कितने की इन्वेस्टमेंट्स हैं, 2 लाख की इन्वेस्टमेंट है आपकी, 2 लाख की। क्लोजिंग बैलेंस शीट में देखो इन्वेस्टमेंट लिख दिया मैंने, ये रहा क्लोजिंग बैलेंस शीट, इन्वेस्टमेंट 2 लाख का। क्लोजिंग बैलेंस शीट में क्लोजिंग बैलेंस ऑफ कैश लिख चुके हैं। अब ये जो भी खर्चे थे हम सारे के सारे खर्चे लिख देते हैं। एक्सपेंस का अमाउंट था आप 7500। क्वेश्चन क्लास टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल जाएगा, नहीं तो ये रहा क्वेश्चन, इसकी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। ये पूरा क्वेश्चन देखो, ये रहा, मैं इसको हटा देता हूँ ताकि पढ़ने में आपको दिक्कत ना हो। ये पूरा क्वेश्चन है, यहाँ पे आप इसका स्क्रीनशॉट लेके क्वेश्चन रख सकते हो अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो, ठीक है। ये रहा क्वेश्चन 55, डन। तो ये रहा टैक्स, ये सारे खर्चे, एक्सपेंस 7500 का है, ड्रामा एक्सपेंस, न्यूज़पेपर, ये सारे खर्चे करके मैं लिख दूंगा इन्वेस्टमेंट तक, ठीक है। तो एक्सपेंस कितने लिखा, 7500। ड्रामा एक्सपेंस था हमारा टू ड्रामा एक्सपेंस, ड्रामा एक्सपेंस है 45,000 का। टू न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर सब्सक्रिप्शन का खर्चा है कितने का, 15,000 का। ये सब रेवेन्यू नेचर का है। म्यूनिसिपल टैक्सेस हो चुका है हमारा। चैरिटी था 35,000 का चैरिटी दिया है हमने, ठीक है। और इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस का अमाउंट है 14,500। क्लियर है यहाँ तक? तो ये हमने सारे के सारे खर्चे और सारी कमाई को हमने इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट आप देख सकते हो एक सामने ये रहा, सारे सारे खर्चे सारी की सारी कमाई हमने इनकम एंड एक्सपेंडिचर में लिख दिया है। अब हम क्या करेंगे, टोटलिंग करेंगे। 2,50,000 का है, 5,000 का है, 54,000 का है, 95,000 का है और 4,500 का है। तो ये आपको टोटलिंग करने पे जो दिखेगा यहाँ पे वो दिखेगा 4,08,500, ठीक है, 4,08,500। और जो बैलेंस यहाँ पे आएगा वो किस नाम से आता है, सरप्लस के नाम से। तो हम एक करके माइनस करके देखते हैं कि हमारा जो सरप्लस है वो कितना आ रहा है, ठीक है। सारे खर्चे हम माइनस करेंगे एक करके। आप एग्जामिनेशन में टाइम जो है कम लेना प्लस माइनस करने में, अदरवाइज आपका काफी टाइम खराब हो जाएगा। Triple two five double zero ऐसे लिखना लाइन में लाइन के साथ ही जुड़ जाए, इस साइड को जोड़ो, इस साइड को जोड़ो, बड़े साइड से छोटे साइड को माइनस कर दो, आपका जो आंसर है वो आ जाएगा 2,22,500। अब ओपनिंग बैलेंस शीट की टोटलिंग कर लेते हैं। आपको बताया था कि ओपनिंग बैलेंस शीट में जो बैलेंसिंग फिगर इधर है वो आता है कैपिटल फंड के नाम से, ठीक है। तो अगर आप कैपिटल फंड देखो तो ये आएगा यहाँ पे 1,02,500 प्लस 10,000 प्लस 5 लाख, six lakh twelve thousand five hundred, six lakh twelve thousand five hundred, six lakh twelve thousand five hundred, okay. और ये जो कैपिटल फंड है वो क्लोजिंग बैलेंस शीट में कहां लिख दोगे आप, लायबिलिटी साइड 6,12,500। इसमें आपको एक चीज जोड़नी होती है, सरप्लस जो आपने ऊपर निकाला है। लाइफ मेंबरशिप फी होती तो उसे भी जोड़ देते, बट वो है नहीं। Two lakh twenty two thousand five hundred, two lakh twenty two thousand five hundred, okay. तो अगर मैं 6 लाख में जोड़ूं इस चीज को तो मेरा आंसर आ रहा है 8,35,000, यानी कि लायबिलिटी साइड। और सिक्स प्लस फाइव इलेवन तो ये हो गया, तो इस हिसाब से आपका हो गया 8,46,000 टोटल। अगर इधर साइड का भी उतना ही आता है तो आंसर जो है आपका वो मैच हो जाएगा, ठीक है। तो हम जोड़ लेते हैं तो हमारा आ रहा है आंसर 8,46,000, यानी कि हमारा क्वेश्चन जो है पूरा कंप्लीट है। और ये क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो पूरा, अगर आपने समझा नहीं लिखा तो ये आप ले लो फटाफट। ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का है, और ये आपका हो गया ओपनिंग बैलेंस शीट और क्लोजिंग बैलेंस शीट का, और यहाँ पे आपका क्वेश्चन हो गया पूरा फिनिश, डन। तो अच्छे से समझ आ गया ना क्वेश्चन। बड़ा क्वेश्चन था, एग्जामिनेशन में इतना बड़ा नहीं आता है, लेकिन इसकी पॉइंट्स काम के हैं, इसके सारे पॉइंट्स, इसका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट काम का है। एग्जामिनेशन में ढंग से पढ़ लेना, कई बार सिर्फ इनकम एंड एक्सपेंडिचर ही दिया होता है एग्जामिनेशन में आपको बनाने के लिए। क्लियर है यहाँ तक? तो अगली वीडियो में क्लास हम और क्वेश्चन देखेंगे, जहां तक है अगली वीडियो हमारी लास्ट होगी इनकम एंड एक्सपेंडिचर की, और वहां पे हम पूरा कंप्लीट कर देंगे। Thank you very much. Video को लाइक जरूर कर देना अच्छा लगे, और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। सारे क्लास ट्वेल्थ के बच्चों में शेयर कर दो, अकाउंटिंग को, बीएसटी का पूरा सिलेबस आपको यहाँ पे फ्री में मिलेगा, ठीक है। Take care.